बच्चों, आज के वीडियो के बारे में खास बात, जो वीडियो आप देखने जा रहे हो ना, इसको मैंने मेरे मेन चैनल जिसका नाम है महेश गुरुजी, हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग इस चैनल को जानते हो और बहुत सारे नहीं जानते हो, तो आज का वीडियो मैंने महेश गुरुजी चैनल के लिए शूट किया था और अपलोड भी कर दिया। लेकिन जब मैं इसको अपलोड कर रहा था तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आ गया कि यार ये वीडियो तो स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है, यानी कहीं ना कहीं आपकी प्रॉब्लम्स का ज़्यादा सोल्यूशन है। भाई आपकी तो एक ही प्रॉब्लम है ना, आपको सेंटेंस बनाना नहीं आता और बन भी जाता है तो एक डर रहता है कि यार ये गलत ना हो जाए। तो इस वीडियो में किसी सेंटेंस को करेक्ट करने के तीन रूल बताए जाएंगे। अब देखो मेरा ऐसा ही नेचर है, मुझे लगा काम की चीज़ है तो यहाँ भी बांट दो, यानी भाई जहां पे ज़्यादा फायदा हो, भाई जैसे आपके ज़्यादा काम का है तो आपको देखना चाहिए ना, तो इसलिए इस वीडियो को मैं आपके चैनल पे भी अपलोड कर रहा हूं English Wale Sir पे। तो वीडियो बहुत अच्छा है, हेल्पफुल है, पूरा देखना, ठीक है, स्किप मत करना। चलो वीडियो देखो, ओके। आज के वीडियो में आपको उम्मीद से भी ज्यादा मिलने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम सीखेंगे सही सेंटेंस बनाने के तीन रूल्स। देखिए मैं अक्सर अपने वीडियोस में कहता हूं कि अंग्रेजी सीखने का मतलब क्या है, सेंटेंस सीखना, क्योंकि आप लिखोगे तो एक सेंटेंस होगा, बोलोगे तो एक सेंटेंस होगा, और यदि आपका सेंटेंस करेक्ट बन गया तो आपने जंग जीत ली। अगर हम सेंटेंस की बात करें तो आपको पता होगा कि सेंटेंस में तीन ही मेजर चीज होती है, मतलब तीन ही चीज होती है। एक तो होता है हमारा सब्जेक्ट, जिसके विषय में बात चल रही होती है। एक दूसरा एलिमेंट होता है वर्ब, क्रिया। अब जो वर्ब है ना, किसी सेंटेंस में तो सिंगल एक ही वर्ड आ जाएगा और मोस्ट ऑफ में ये हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब के रूप में मिलकर के आती है। और इन दोनों को छोड़कर चाहे कितने ही वर्ड हों वो सब अदर वर्ड में काउंट होते हैं, अन्य शब्द। अब सबसे मजेदार बात यह है इस वीडियो में आज आपको सिखाया जाएगा कि किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट को कैसे पहचानें, क्योंकि सब्जेक्ट को पहचानना बहुत जरूरी है। देखिए बचपन में शुरुआत में जब हम शुरुआत करते हैं ना तो हमारे सब्जेक्ट कैसे होते हैं। राम स्कूल जाता है तो सब्जेक्ट कौन है, राम। सीता खाना पकाती है तो सब्जेक्ट कौन है, सीता। वह रो रही है तो कौन रो रही है, वह रो रही है। सी है, ही है, दे है, इट है, यू है, राम है, मोहन है, या कोई शहर का नाम है। लेकिन जैसे हम किसी मैगजीन में आते हैं, बुक में आते हैं, या फिर कोई, कोई न्यूज़पेपर रीड करते हैं तो सेंटेंस वो सब्जेक्ट का पता ही नहीं चलता, तो आपको सब्जेक्ट को पहचानना सिखाया जाएगा। दूसरी बात, सही tense. अब tense सही का मतलब है कि सही हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब कैसे लिखें, और इनसे भी बड़ी बात है अदर वर्ड्स को सही जगह रखना। अब अदर वर्ड्स है ना, यही तो दिमाग खराब करते हैं भाई। देखो सब्जेक्ट का भी पता चल जाएगा, tense का भी पता चल जाएगा, बट अदर वर्ड्स है ना, मतलब कभी तो ये शुरू में आ जाते हैं, कभी ये अंत में आते हैं, कौन सा कहाँ आता है, इसके बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी दी जाएगी। तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहली स्लाइड में हमने लिया है सब्जेक्ट को पहचानो। तो जैसा मैं आपको अभी बता रहा था कि बचपन में हम टीचर्स की साजिश है आपको फंसाने के लिए छोटे-छोटे सेंटेंस देंगे और छोटे-छोटे सब्जेक्ट रखेंगे। राम ने ये किया, मोहन ने ये किया, मोहन ये करता है, सीता ये करती है, राधा ये करती है, मैं ये करता हूं, तुम ये करते हो। लेकिन बहुत बार जब हम बुक्स में आते हैं तो बहुत सेंटेंस अटपटे होते हैं। अब अगर हम उस थ्योरी को दिमाग में रखें कि सेंटेंस में हिंदी में भी और अंग्रेजी में भी सब्जेक्ट पहले आता है तो ये बात गलत हो सकती है। देखिए, अंग्रेजी भी एक भाषा, सॉरी हिंदी भी एक भाषा है, अंग्रेजी भी एक भाषा है, और भाषाएं क्या करती हैं, कम्युनिकेट करती हैं, और हर भाषा को बोलने का और लिखने का तरीका अलग हो सकता है। हम हम हिंदी में कुछ भी बोलें, जैसे देखो रावण को राम ने मारा था। अब इस सेंटेंस में सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, रावण। अगर मैं यहां पे लिख दूं रावण, ठीक है, उसके बाद क्या, मारा। अब मारा था पास्ट है तो मैंने कर दिया किल्ड, रावण किल्ड, किसको, राम को। तो बताओ जो यहां पे लिखा हुआ है उसको अगर मैंने अक्षरांश लिया, उस थ्योरी को लिया, तो मेरा सेंटेंस गलत हो गया, क्योंकि ये सेंटेंस तो ये कह रहा है कि रावण ने राम को मारा था, जबकि एक्चुअली क्या है, राम ने रावण को मारा था। तो ये आपको पहचानना चाहिए। इसको पहचानने का, इसको ढूंढने का बहुत सिंपल सा तरीका है। अब जो वर्ब है ना, किसी सेंटेंस में वर्ब क्रिया, उससे सवाल करो किसने, या काम को करने वाला कौन, वो आपको सही एड्रेस बताएगी, सही पता बताएगी, कभी गलती हो ही नहीं सकती। तो मारा, किसने मारा, राम ने। किसको मारा, रावण को। तो राम सब्जेक्ट है, रावण ऑब्जेक्ट है। तो भले यहां पे रावण पहले लिखा हुआ है, लेकिन आप राम को पहले लिखो, तो आप लिखोगे राम। उसके बाद मारा था, tense की बात है, पास्ट की बात है, पास्ट में कोई भी एक्शन हुआ हो तो हम वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाते हैं, राम किल्ड रावण। अब एक बात और है, आप चाहो तो इस सेंटेंस को रावण से भी शुरू कर सकते हो, अगर आपका थोड़ा सा लेवल बढ़िया है, अंग्रेजी की थोड़ी समझ आ गई है, थोड़े टॉपिक्स वॉपिक्स आपने पढ़ लिए, जैसे कि पैसिव वॉइस एक टॉपिक है, राम ने मारा, क्या मारा, किसे मारा, क्या और किसे में जो आंसर आए वो ऑब्जेक्ट होता है। तो आप सेंटेंस को ऑब्जेक्ट से भी शुरू कर सकते हो, तब पैसिव वॉइस बन जाता है। तो आप इस सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हो, रावण वाज किल्ड। लेकिन जब पैसिव बनाओगे ना तो इसमें वाज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। पास्ट की पैसिव में वाज प्लस थर्ड फॉर्म आती है, तो Ravan was killed by Ram. आप इस बात को ऐसे भी कह सकते हो, अब भी वही सेंस दे रही है, ठीक है। तो राम किल्ड रावण, या रावण पहले लाना चाहते हो तो रावण आएगा तो ऑब्जेक्ट के रूप में आएगा, फिर ये पैसिव है। तो ये छोटी सी बात है, समझ में आई ना। तो मैंने क्या फॉर्मूला बताया कि आप वर्ब से क्वेश्चन करो, किसने, मतलब जो काम हुआ ना वो किसने किया, आपको आंसर मिल जाएगा, वो सब्जेक्ट होता है, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। हाँ, अगला एग्जाम्पल आपको कराने से पहले एक बहुत खास जानकारी, चूंकि ये लगभग राइटिंग की क्लास है कि लिखना कैसे सीखें या सेंटेंस को करेक्ट कैसे लिखें, तो हाल ही में मैंने मेरे ऐप पर, ऐप का नाम है महेश गुरुजी, यानी प्ले स्टोर पर जाइए, महेश गुरुजी ऐप को सर्च कीजिए, मिल जाएगा, मेरा फोटो लगा हुआ है। उस ऐप को डाउनलोड करना, महेश गुरुजी ऐप को डाउनलोड करना, रजिस्टर करना। रजिस्टर करने के बाद पेड कोर्स में जाना, वहां पर आपको English राइटिंग कोर्स, English राइटिंग कोर्स, यानी अंग्रेजी लिखना कैसे सीखें, ये कोर्स आपको सबसे ऊपर मिलेगा, ठीक है। और भी कोर्सेज हैं, लेकिन फिलहाल मैं इसकी बात कर रहा हूं क्योंकि राइटिंग से रिलेटेड चीज़ है। हालांकि उसमें कंप्लीट English grammar कोर्स भी है जिसमें पीडीएफ नोट्स भी है, लेकिन मैं बात कर रहा हूं इसकी, ठीक है। ये मैंने हाल ही में लॉन्च किया, जबरदस्त, मतलब लोग इसको जबरदस्त परचेज कर रहे हैं क्योंकि इसमें क्वालिटी है। तो English राइटिंग कोर्स है, आप चाहो तो उसको परचेज कर सकते हो, बाई कर सकते हो, लेकिन मैं फोर्स नहीं करूंगा। मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ और वहां पे भी है, लेकिन वहां पे सीक्वेंस में है, यानी आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। बड़ा बड़ा कैसे लिखें, मतलब बड़े बड़े सेंटेंस कैसे लिखें, छोटे छोटे, मतलब सारी बातें हैं और सारी बातें बहुत ही स्ट्रेटेजी के साथ बहुत ही प्यार से बताई है। आप चाहो तो कोर्स ले सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब और हाँ, आप चाहो तो ग्रामर वाला कोर्स भी खरीद सकते हो, वही बहुत सारे लोगों ने परचेज किया हुआ है। लेकिन फिर मैं वही कह रहा हूं, अगर आप पे नहीं कर सकते बिल्कुल मत करना, यूट्यूब पर आपका वेलकम है। मैं अक्सर कहता हूं, देखो मैं आपको सिखा के छोड़ूंगा। जैसे अब ये वीडियो है, आज की क्लास है, कितनी स्ट्रेटेजी बनाई होगी मैंने कि यार कोई बेसिक वाला है बेचारा फंसा हुआ है, तो थोड़ा सा तुमको सहारा मिल जाएगा ना, कुछ तो ऐसा लगेगा हाँ यार चीज़ें समझ में आ रही है। बस यही मेरा मकसद है, हर आम आदमी को सरल तरीके से English सिखाना। तो चलो अगला सेंटेंस है, यह किताब चार दिन पहले मुझे अमन ने दी थी। सेंटेंस किससे शुरू हो रहा है? यह किताब, उसके बाद चार दिन आ रहा है, उसके बाद फिर मुझे आ रहा है, उसके बाद फिर अमन आ रहा है, ठीक है। मुझे जयपुर जाना है तो मुझे कई बार सब्जेक्ट भी बन जाता है, मुझे खाना है, मुझे ये करना है, मुझे स्कूल जाना पड़ता है, वहां पे मुझे सब्जेक्ट भी है, तो सब्जेक्ट ये भी हो सकता है। यह किताब, किताब भी सब्जेक्ट हो सकती है, लेकिन मैंने आपको फॉर्मूला बता दिया कैसे। यह किताब चार दिन पहले मुझे अमन ने दी थी, दी थी, कोई चीज दी थी, किसने दी? अमन ने दी, तो अमन सब्जेक्ट है। कितना लास्ट में लिखा है, जबकि अगर हम आपको tense पढ़ाते तो अमन ने मुझे ये किताब चार दिन पहले दी थी, मैं इसको ऐसे बोलता। अब यार बोलने में कोई रोक थोड़ी है, हमारी भाषा ही तो है भाई। सेंटेंस मैंने कहा यह किताब चार दिन पहले मुझे अमन ने दी थी, कोई रोक है कैसे बोलने में? मैंने बोला आपको समझ में आ गया था, सेंटेंस तो सही है, लेकिन सेंटेंस को हिंदी में हम कैसे भी लपेट देते हैं और हम समझ जाते हैं, लेकिन जब English बनाते हैं ना तो फिर रूल्स पे बात आ जाती है, सब्जेक्ट सबसे पहले चाहिए। अब मैंने कहा रूल्स पे बात आ जाती है, सब्जेक्ट सबसे पहले चाहिए, इस बात को जोर से मत पकड़ो, ये बात भी अभी खंडित होने वाली है। जिस तरह से हिंदी में रिलैक्सेशन है, हिंदी में हम सब्जेक्ट को यहाँ पे डाल रहे हैं, यहाँ पे डाल रहे हैं, अंग्रेजी में भी डाल सकते हैं, अंग्रेजी में भी चीजें चलती हैं जब प्रैक्टिकल वे में आती है, क्योंकि अंग्रेजी एक भाषा ही तो है। एक्चुअली देखो हम क्यों नहीं सीख पाते, मैंने इसमें बहुत सारा रिसर्च किया, इसमें हम टीचर्स की गलती है, हम आपको बहुत पक्का पक्का डरा देते हैं, हम आपको साफ साफ लिख देंगे कि सब्जेक्ट ही सबसे पहले आएगा, सब्जेक्ट ही पहले आएगा। हमने ये बताया है, और जब बच्चा गया किताब में, बच्चा गया न्यूज़पेपर में, तो वह सब्जेक्ट से सेंटेंस शुरू नहीं होते, मतलब होते हैं लेकिन बहुत बार नहीं होते। तो जब वहां पे बहुत बार नहीं हो रहे तो हम भी क्यों करें? अब हमें इस रूल को तोड़ना आना चाहिए, और वो मैं आपको बड़े प्यार से बताऊंगा। अभी फिलहाल मैं बात कर रहा हूं सब्जेक्ट की। तो माना हम सब्जेक्ट को पहचाने तो सब्जेक्ट है अमन, और आप सब्जेक्ट से सेंटेंस शुरू करना चाहते हो तो उसको अमन से शुरू कर सकते हो। जैसे यहां पे लिखो आप अमन, उसके बाद में सीधा सा रूल है कि सब्जेक्ट के बाद वर्ब हेल्पिंग वर्ब आती है। दी थी पास्ट का एक्शन है, मतलब कोई भी काम हुआ था तो वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी। यार इसको एक मिनट, इसका टेंस ही क्यों ना चेंज कर दें अपन। यह किताब चार, अरे नहीं नहीं, चार दिन पहले लिख दिया मैंने, अब तो वो दी थी रहेगा। अमन दी थी मतलब देने की होती है, गिव तो सेकंड फॉर्म आएगी, सॉरी गिव, अमन ने दी। अब देखो सब्जेक्ट वर्ब, वर्ब के बाद फिर ऑब्जेक्ट आता है अगर सेंटेंस में हो तो उसको कैसे पहचाने, क्या और कैसे से पूछो। तो अमन ने दी, क्या दी, यह किताब, दिस बुक। तो Aman gave this book, sorry sorry इसमें डबल ऑब्जेक्ट है, दोनों ऑब्जेक्ट है। अगर देखो क्या से जो उत्तर आए ऑब्जेक्ट, तो किसे से जो उत्तर आए वो भी ऑब्जेक्ट। तो कई बार क्या से आंसर आ जाता है, ज्यादातर क्या से ही आता है, मतलब क्या, मतलब सब्जेक्ट के बाद वो वर्ब से पूछो क्या, जो उत्तर आए कर्म। कई बार किसे से पूछने पर आता है, कई बार क्या से किसे से दोनों से पूछने पर आ जाता है। अगर दोनों से रहा तो किसे से जो उत्तर आया ना वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले आएगा। तो मुझे दी, तो यहां पे आएगा Aman gave me, Aman gave me क्या, दिस बुक। इसका मतलब है अमन ने मुझे ये किताब दी थी। अच्छा कब दी थी, चार दिन पहले, तो बिफोर फोर डेज लिख दो या फिर फोर डेज एगो, चार दिन पहले, ये बात है, ठीक है। तो Aman gave me this book four days ago, Aman ने ये बुक मुझे चार दिन पहले दी थी। अब वही बात आ जाती है, अगर आपकी नॉलेज हाई है, आपने सारे टॉप मतलब बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ रखे हैं और आपको वर्डों से खेलना आ गया, सेंटेंस से भी खेलना आ गया, तो आप कमाल भी कर सकते हो। यानी क्या दी थी ये बुक, तो आप इसको पैसे में भी बना, बना सकते हो। और इसके अलावा एक चीज और है जिसको मैं छिपा रहा हूं, वो हमारी तीसरी स्लाइड में आएगा। मतलब जरूर नहीं आप पैसे बनाओ, आप चार दिन पहले से भी सेंटेंस को शुरू कर सकते हो। मुझसे तसल्ली कहाँ है, चलो बता देता हूं यार। प्लेस और टाइम जिनके बारे में अक्सर कहा जाता है, जोर से चिल्ला के कहा जाता है कि लास्ट में आते हैं, आप अगर उन पे एम्फेसिस देना चाहें तो उनसे भी सेंटेंस शुरू हो जाते हैं। और यही तो वो रूल है। मतलब जैसे न्यूज़पेपर पढ़ोगे, बुक पढ़ोगे तो ज्यादातर सेंटेंस आपको अलग अलग वर्ड से शुरू होंगे, मतलब सब्जेक्ट नहीं आएगा, तो उसमें रिलैक्सेशन है, लैंग्वेज ही तो है, वो वर्ड पहले आ सकते हैं। तो इस सेंटेंस में हम चाहे ना तो चार दिन पहले, फोर डेज अगो, चार दिन पहले, उसके बाद कॉमा लगा देना, कॉमा जरूर लगाना अमन। ये बात आपको तीसरी स्लाइड में बताऊंगा कि अदर वर्ड्स को कैसे। फिलहाल तो हम फोकस कर रहे हैं सब्जेक्ट को पहचानो कि वर्ब से पूछो कौन है किसने, तो आपके दिमाग में ठीक बैठेगी बात। दूसरा मैं आपको बता रहा हूं कि इसको पैसिव वॉइस से बना सकते हैं, दिस बुक। अब पास्ट की पैसिव वॉइस है, पैसिव वॉइस है तो was given to me by Aman four days ago, चार दिन पहले। बस हो गया, इस तरह से भी हो सकता है ये। इस दुनिया में आज भी हजारों लोग बेघर हैं। अब सब्जेक्ट क्या है, इस दुनिया है, भाई दुनिया भी सब्जेक्ट हो जाती है, ठीक है।
और आज भी तो खैर टाइम है, और हजारों लोग, अब देखो बेघर हैं, कौन है, इसमें वर्ब तो नहीं है, मतलब एक्शन वाली वर्ब तो नहीं है, लेकिन कौन, जैसे कि मोहन मेरा भाई है, मेरा भाई है कौन, मोहन। तो जिनमें केवल मतलब जो सिंपल सेंटेंस हो, नॉन एक्शन हो, जिनमें केवल है हूं है आए और कोई क्रिया ना हो, उनमें आप कौन पूछ लिया करो। तो बेघर है कौन, हजारों लोग। तो हजारों लोग की इंग्लिश पहले आएगी thousands of people, thousands of people. अब हैं आर, ये नॉन एक्शन सेंटेंस है, जो मेरे वीडियो देखते होंगे वो समझ गए होंगे नॉन एक्शन सेंटेंस क्या होता है। तो थाउजेंड्स ऑफ पीपल आर, अब बेघर मतलब होमलेस या फिर विदाउट होम कर सकते हो। तो thousands of people are homeless इस दुनिया में, इवन टुडे, आज भी, सॉरी इवन टुडे, या इस दुनिया में लिख दो पहले, इनको देखो थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए कोई बात नहीं है। Homeless in this world even today, आज भी, दिख रहा है क्या, दिख रहा होगा, इवन टुडे मतलब आज भी होता है। अब मजे की बात यह है कि आप इस सेंटेंस को ऐसे भी शुरू कर सकते हो इन्हीं वर्ड के साथ। मैं बता रहा हूं इस बात को, मतलब जैसे कि इस दुनिया में, in this world comma even today, आज भी, इस दुनिया में आज भी thousands of people are homeless, ऐसे भी सेंटेंस शुरू हो जाते हैं। ये अपना एक तरीका है कि आप उस चीज पे एम्फेसिस कर रहे हो कि आज भी ऐसा हो रहा है। अब आज भी वर्ड पे जोर देना चाह रहे हो ना, एम्फेसिस टाइम पे, तो उसको पहले लिख सकते हो, लेकिन कॉमा जरूर लगाना पड़ेगा। ये बात मैं आपको तीसरी स्लाइड में बताऊंगा। यानी इस सेंटेंस के अंग्रेजी ऐसे बन सकती है कि in this world even today, या, या इवन टुडे, इवन टुडे को पहले दो, even today in this world, आज भी इस दुनिया में हजारों लोग बेघर हैं, तो ऐसे भी हो जाता है, ठीक है। अब अगली स्लाइड पे चलते हैं। तो ये सेंटेंस आपको पहचानना आ गया होगा। इसमें तो मैंने यही बताया कि क्रिया से पूछो किसने, जो उत्तर आएगा वो सब्जेक्ट होगा, या फिर सिंपल सेंटेंस है तो कौन सब्जेक्ट है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो करेक्ट tense, करेक्ट tense में तो फिर बहुत ग्रामर लग जाएगी, सारे tense पढ़ो, मॉडल्स पढ़ो, और भी बहुत सारे तरह के सेंटेंस होते हैं। लेकिन मैं आपको फिर बता रहा हूं कि भैया मेरा एक सुझाव है, tense तो पढ़ लेना, मॉडल्स को पढ़ लेना, कुछ सेंटेंस के स्ट्रक्चर, आजकल तो यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज हैं, मेरे देख लो, किसी और को देख लो, बहुत सारे स्ट्रक्चर हैं, उनकी थोड़ी बेसिक समझ तो होनी चाहिए, कम से कम आपका tense तो करेक्ट हो। ध्यान रखना सेंटेंस में जो इस, ये जो वर्ड है ना कि सब्जेक्ट पहले आएगा, ये अदला बदली हो जाए, बट tense ये अक्सर कहता हूं, गला फाड़ के कहता हूं, चिल्ला कहता हूं, अनुभव से कहता हूं, tense ये जो आपका सेंटेंस सही या गलत करवाता है। अगर आपने tense को सही रख दिया तो आपने जंग जीत ली, 80% सेंटेंस करेक्ट माना जाएगा। मतलब अगर सेकंड फॉर्म लगानी तो सेकंड ही चलेगी भैया, फर्स्ट नहीं चलेगी। Is M R चाहिए तो is M R चाहिए, वाज वर नहीं चलेगा। हैज have चाहिए तो हैज have ही चाहिए, हेड नहीं चलेगा। मतलब उल्टा कर दिया ना तो फिर अर्थ का अनर्थ हो गया। सेंटेंस में सब कुछ सही लिख दिया आपने, बट ऐसे भड़ाक से गलत हो जाएगा, और चीजें इधर उधर लग दी और, और, और tense करेक्ट है तो फिर, फिर भी सही माना जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिया, राहुल खेलता है, जैसे ये आ खेलता है तो खेलता है मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट tense है, तो इसकी इंग्लिश बनेगी राहुल प्लेज।
ठीक है, अब ये मत करना कि खेलता है तो राहुल इज, राहुल इज प्ले, तो है के लिए कहीं मतलब है हुए के लिए इज एम आर को पक्का जेब में रख रखा है कि जहां भी है हुआ है इज एम आर को निकाल दो, ऐसा नहीं होता भाई। टेंस पढ़ो, खेलता है, आता है, जाता है, तो वर्ब जो होती है ना वही है हुए है बोल देती है। चूंकि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो राहुल प्लेज, राहुल खेलता है। यहाँ पे होता वे खेलते हैं तो दे, दे के साथ फिर केवल प्ले आता। ये टेक्निकल बात है, टेंस सिखाएगा। राहुल खेल रहा है, अब आपका इज आ जाएगा क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस, ये प्रेजेंट इंडेफिनेट है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, तो राहुल इज प्लेइंग, राहुल खेल रहा है, ये टेंस होता है। तो मैंने कहा था ना कई बार तो वर्ब अकेली काम कर देती है, तो यहाँ पे वर्ब ने ही खेलता है कर दिया, लेकिन खेल रहा है इसमें ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। राहुल खेल लिया है या खेल चुका है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, तो राहुल हैज प्लेड। कई बच्चे समझते हैं कि चुका है चुकी है तभी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है, ऐसा नहीं, लिया है, आया है, गया है तो भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है। जैसे मैं चाय पी चुका हूं या मैंने चाय पी ली है, बात एक ही है, टेंस वही है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, काम पूरा होना चाहिए, तो राहुल हैज प्लेड। अब राहुल को खेलना पड़ता है, अब देखो ये भी खेलता है, पढ़ता है, ताए तिये को देखकर आप समझो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। और हाँ, आज मैं अपने कोर्स के लिए, वो जो राइटिंग कोर्स उसके लिए वीडियो शूट कर रहा था, उसमें ये बात मैंने फोकस की थी, अभी ध्यान आ गई। ऐसा मत समझना कि टेंस पढ़ने से ही मोक्ष आ जाएगा और सारे सेंटेंस आपके करेक्ट बन जाएंगे, नहीं, टेंस पढ़ने से मोक्ष नहीं मिलेगा। हाँ, अस्सी परसेंट मोक्ष मिल जाएगा, अस्सी परसेंट, अ, सेंटेंस टेंस से कवर हो जाएंगे, लेकिन सारे सारे नहीं बनेंगे। अब खेलना पड़ता है, ये भी सिचुएशन है, ये आपको टेंस में नहीं मिलेगी, इसके लिए आपको ऑब्लिगेशन वाले सेंटेंस पढ़ने पड़ेंगे। राहुल को खेलना चाहिए, ये आपको टेंस में नहीं मिलेगा, चाहिए मतलब फिर सजेशन की बात आ गई तो मॉडल में जाना पड़ेगा। तो ये कुछ बात है। अब आप समझोगे सर इधर उधर उंगली कर रहे हैं, इधर जाना पड़ेगा, वहां जाना पड़ेगा, कितनी सारी चीजें भैया। अरे नहीं, बहुत ज्यादा नहीं है। मतलब मैं क्या कर रहा हूं कि बारह टेंस से ज्यादातर स्थितियां कवर हो जाती हैं, मतलब ज्यादातर सेंटेंस के स्ट्रक्चर बन जाते हैं। दस बीस और होंगे यार, कुछ मॉडल से कवर हो जाएंगे, कुछ और दस पांच है, तो ये हो जाता है। किसी वीडियो में आपको सारे के सारे दे दूंगा, चलो एक साथ। तो राहुल को खेलना पड़ता है, तो राहुल हैज टू प्ले, बस ये। अब आगे देखो, राहुल को क्रिकेट, राहुल क्रिकेट खेलता है तो राहुल प्लेज क्रिकेट, वो फिर वर्ड आ गए। राहुल यहाँ खेलता है, वो मतलब ऑब्जेक्ट है, वो टाइम प्लेस वाला वो हो सकता है। मतलब टेंस की फोकस कर रहा हूँ, टेंस ऐसे बदलते हैं तो आपको जो ये हिंदी है ना, खेलता है, खेल रहा है, खेल चुका है, खेल, खेलना पड़ता है, खेल सकता है, इन वर्ड के लिए टेंस का ज्ञान आपको होना चाहिए। ये आपका बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट ही होना चाहिए, ये गलत नहीं चल सकता है, ये गलत नहीं चल सकता है, इसको सही करना सीखो, थोड़ी इंग्लिश सीखो, ठीक है। अब चलो पास्ट बता दूं इनका, और तो क्या है, यहाँ पे टेंस थोड़ी पढ़ा रहा हूं मैं। राहुल खेल, राहुल खेला था तो राहुल प्लेड, राहुल खेल रहा था राहुल वाज प्लेइंग, राहुल खेल चुका था राहुल हैड प्लेड, राहुल को खेलना पड़ा था राहुल हैड टू प्ले, ठीक है, ये हो गया। अब फ्यूचर की बात करें, राहुल खेलेगा तो राहुल विल प्ले, राहुल खेल रहा होगा राहुल विल बी प्लेइंग, राहुल खेल चुका होगा राहुल विल हैव प्लेड, और राहुल को खेलना पड़ेगा Rahul will have to play, Rahul will have to play. तो ये कुछ स्ट्रक्चर है। ये मत समझना कि सिर्फ यही स्ट्रक्चर है, ये तो मेरे मतलब थोड़ा एग्जाम्पल के लिए मैंने चार पांच ले लिए, बाकी और भी हैं। टेंस सीखना पड़ेगा, मॉडल सीखने पड़ेंगे, कुछ स्ट्रक्चर सीखने पड़ेंगे, ठीक है।
अब जैसे आप एम्फेसिस करो राहुल खेलता तो है, मतलब जोर दो, तो फिर इंग्लिश बनेगी Rahul does play, Rahul does play, फिर वो भी एक स्ट्रक्चर है, मतलब पट हो जाते हैं। राहुल को खेलना है, राहुल इज टू प्ले, खेलना पड़ता है हैज टू प्ले, राहुल खेल सकता है, राहुल कैन प्ले। तो बहुत बड़ा विज्ञान। एक बात बताया, आपको अंग्रेजी सीखनी है तो क्या फ्री मिल जाएगी? थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, थोड़ी मशक्कत तो करनी पड़ेगी। हमने की है, बहुत सारे लोगों ने की है, जिन्होंने कर ली वो सीख लिए, थोड़ी तुम कर लोगे तुम भी सीख जाओगे। इस बात को बड़े प्यार से कह रहा हूं। अब बात आती है तीसरी जो थोड़ी टेक्निकल बात है जिससे आपको राहत मिलेगी, अदर वर्ड्स। अब सेंटेंस में सब्जेक्ट को वर्ब, वर्ब मतलब हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब को छोड़कर जो वर्ड बचे अदर वर्ड। अब अदर वर्ड के नाम क्या है? अदर वर्ड ऑब्जेक्ट, कर्म, ये क्रिया के बाद लिखा जाता है, क्या और कैसे से ढूंढने पर मिलता है। प्लेस मतलब क्रिया कहां हुई, क्रिया को, क्रिया के होने का स्थान। टाइम, क्रिया कब हुई। मैनर, क्रिया का होने का तरीका क्या है। इसके अलावा फ्रीक्वेंसी हो सकता है, मतलब क्रिया कितनी बार हुई, ठीक है, वो भी एडवर्ब है। और भी है कुछ एडवर्ब, लेकिन मैन मैन मैंने ले लिए। जैसे देखो, एक दिन मैं ट्रेन से दिल्ली जा रहा था, ये सेंटेंस आपके सामने आया, तो सबसे पहली चीज क्या चाहिए? सब्जेक्ट। जा रहा था कौन? मैं, ठीक है, तो इसमें ये सब्जेक्ट हो गया। लेकिन अब मैं आपको छूट दे रहा हूं, आप कह रहे हो कि एक दिन मैं एक दिन ट्रेन से दिल्ली जा रहा था, ये भी करेक्ट है। एक दिन मैं ट्रेन से दिल्ली जा रहा था, ये भी करेक्ट है। तो यहां पर हमने टाइम को, यानी मैं दिल्ली जा रहा था कब, एक दिन, उस एक दिन को आपने पहले लिख दिया, तो फिर अंग्रेजी में छूट जो आप लिखते हो कि टाइम सोइंग वर्ड को आप पहले लिख सकते हो अगर आप उस पर एम्फेसिस कर रहे हो तो। अब एम्फेसिस कर रहे हो तो रूल है, बाकी इस रूल की आड़ में आप प्लेस को पहले लिख सकते हो और सेंटेंस को अट्रैक्टिव बना सकते हो, और आपके दिमाग से जो है ना एक बहुत बड़ा बोझ कि भाई सब्जेक्ट ही पहले आएगा, वो भी टूट जाता है। तो मैं सेंटेंस की इंग्लिश बना रहा हूं वन डे, लेकिन आपको एक शर्त है, एक दिन। अब यहां पे आप रुके, थोड़ा सा पॉज लिया, तो वहां पे आपको पॉज के लिए कॉमा देना पड़ेगा। तो वन डे, एक दिन, आई वाज, मैं जा रहा था, ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है तो वाज गोइंग आएगा। One day I was going to Delhi, किसी स्थान को कनेक्ट होते जाते हैं तो टू से कनेक्ट होते हैं, टू एक प्रीपोजिशन है। तो एक दिन की अंग्रेजी अपन ने यहां लिख दी। अब I was going to Delhi, इसका मतलब है मैं दिल्ली जा रहा था। अब क्या बचा? ट्रेन से। तो देखो हाउ वर्ब कैसे हुई, ये भी एडवर्ब है, तो बाई ट्रेन, ट्रेन के द्वारा। अब बाई क्यों आया, इन ट्रेन नहीं आ सकता, ये आपको प्रीपोजिशन एक टॉपिक है जो सिखाएगा। तो छोटे मोटे कुछ टॉपिक्स हैं जो जिनका पूरा नहीं ना, कम से कम बेसिक तो हमको सीखना पड़ता है, तभी हम सीखते हैं। तो देखो वन डे से सेंटेंस स्टार्ट हो गया और आपका बहुत बड़ा भ्रम टूट गया, रिलैक्स मिला होगा कि हाँ यार सेंटेंस ऐसे भी शुरू हो जाते हैं, हाँ हो जाते हैं। आगे देखिए, रास्ते में मैंने एक सांप देखा था, तो देखा था किसने देखा, मैंने देखा, है ना। लेकिन रास्ते में, अब यहां पे जगह स्थान पहले लिख दिया, ठीक है, मतलब वो जगह पहले लिख दी जहां पे वर्ब हुई। वर्ब क्या थी, देखना। अब क्या देखा, ये तो ऑब्जेक्ट हो गया, क्योंकि क्या से उत्तर आता है, ऑब्जेक्ट होता है। कहां देखा, रास्ते में। तो आप रास्ते में इस वर्ड की इंग्लिश पहले लिख सकते हो ऑन द वे, लेकिन कॉमा।
ऑन द वे रास्ते में आई, मैंने देखा था, सा। क्या देखा? आई स्नेक। क्या से जो उत्तर आएगा ना वो ऑब्जेक्ट होता है। अच्छा ऑब्जेक्ट अगर है भाई किससे मिलेगा? क्या से? अगर है ना सेंटेंस में तो वर्ब के जस्ट बाद ही आएगा, इसका और कोई प्लेस नहीं है। कहीं ऐसा मत करना कि आप आ, एक स्नेक को यहां पर लिख दो, गलत हो जाएगा। ये जो वर्ब है ना क्रिया, देखना इसके बाद ही आएगा अगर ऑब्जेक्ट है तो। बाकी जो टाइम और टाइम और प्लेस शोइंग वर्ड है ना, ये पहले आ सकते हैं। तो on the way I saw a snake, मैंने एक सांप देखा था, बस बन गई अंग्रेजी। मैं अक्सर यहां आता हूं, ठीक है, तो कौन आता है? मैं, आई, ठीक है। अब नियम क्या कहता है कि सब्जेक्ट के बाद क्या आएगी? वर्ब आएगी। लेकिन मैं कब आता हूं? अक्सर आता हूं, समटाइम्स कभी कभार आता हूं, सेल्डम कभी कभार ही आता हूं, ठीक है, समटाइम्स कई बार आता हूं, या फिर ऑलवेज हमेशा आता हूं। तो ये कब की अंग्रेजी बता रहा है कि मैं कब आता हूं। और कब की अंग्रेजी बताने के लिए मोस्ट ऑफ क्या होता है? डेली है, लास्ट नाइट है, यस्टरडे है। अगर ऐसे वर्ड आ जाए तो लास्ट में आते हैं या फिर शुरू में आते हैं। लेकिन कुछ एडवर्ब ऐसे भी हैं जो फ्रिक्वेंसी को दिखाते हैं कि कोई वर्ब कितनी बार होती है। मैं कभी नहीं आता हूं, मैं हमेशा आता हूं, मैं अक्सर आता हूं, मैं मैं कभी कभी आता हूं, ये फ्रिक्वेंसी को दिखा रहे हैं। ऐसे फ्रिक्वेंसी को दिखाने वाले वर्ड अगर सेंटेंस में हैं तो ये एडवर्ब कहलाते हैं, ये बीच में आते हैं। जैसे ये सब्जेक्ट के बाद आएगा आई ओफन आता हूं, अब आएगी verb, sorry I often, I often come here. मतलब देखो ये एडवर्ब है तो एडवर्ब मोस्ट ऑफ कहां आते हैं, मतलब टाइम है लास्ट में, तो आई कम हेयर ओफन ये गलत हो जाएगा। ये भी एक रूल की बात है, तो आपको पता लगी ना भाई। देखो मैं क्या कर रहा हूं, इंग्लिश को आप एक दिन में नहीं सीख सकते, छोटी छोटी चीजें पता चलती हैं, फिर करेक्ट करते हैं, पहले सही, पहले गलत करते हैं, फिर सही करते हैं, वही तो चीज है। तो जैसे समटाइम्स होता तो वो भी बीच में आएगा, लेकिन डेली होता, मैं रोजाना यहां आता हूं तो डेली फिर यहां आएगा, लास्ट में आएगा। लेकिन समटाइम्स है, ओफन है, ऑलवेज है, नेवर है, ये कुछ एडवर्ब ऐसे हैं जो बीच में आते हैं। तो एडवर्ब के कितने स्थान हो गए? एडवर्ब कौन? अतिरिक्त शब्द, time, place, reason, manner, frequency दिखाने वाले वर्ड, ये या तो शुरू में आ सकते हैं या अंत में आ सकते हैं। मोस्ट ऑफ कहां आते हैं? लास्ट में आते हैं। हालांकि इनका भी एक क्रम होता है, इसमें मैंने एक वीडियो बनाया और बना दूंगा, लेकिन इस वीडियो में आपको भयंकर वाली छूट दी जा रही है। और होता है जब आप लिखने बैठोगे ना चीजों को प्रैक्टिकल वे से, तो ऐसा ही होता है। सौभाग्य से मैं पास हो गया हूं, सौभाग्य से। अब सौभाग्य से इंग्लिश क्या है? लकीली। अब ध्यान रखना ये कंजंक्टिव एडवर्ब है, मतलब जैसे सडनली अचानक मैंने ये देखा, लकीली सौभाग्य से, इनफैक्ट वास्तव में, मोर ओवर, ये कंजंक्टिव एडवर्ब है और ये सेंटेंस में पहले आ सकते हैं। ये आपको एक शायद नई चीज मिली होगी आज, लेकिन ये भी होता है। लकीली, सॉरी लकीली, अरे रुको, सौभाग्य से, ठीक है। फिर लगाओ कॉमा, मैं पास हो गया हूं, आई हैव पास, मैं पास हो गया। आई हैव पास लकीली ऐसा बोलोगे ना तो थोड़ा सेंटेंस गलत नहीं है, क्योंकि सेंटेंस में सही क्या चीज होती है, tense जो आपने हैव पास सही लिख दिया। लेकिन ये जो कंजंक्टिव एडवर्ब होते हैं ना, ये शुरू में ही आते हैं। जैसे अचानक से, आपने कई बार देखा होगा अचानक से अगर सडनली वर्ड है तो हमेशा सेंटेंस में पहले ही आता है और उसके बाद कॉमा जरूर होता है। तो जब आप कुछ अच्छा स्टैंडर्ड लिखते हो, कुछ बढ़िया सेंटेंस लिखते हो, तो इन सब चीज़ों का यूज होता है। आप इस तरह से सेंटेंस को शुरू कर सकते हो, ऑन द वे कॉमा। अगर ऐसे वर्ड है अचानक से, luckily, in fact, more over, जैसे आपने कोई बात कही मोर ओवर और भी, है ना, एक बात कह दी तो अगले सेंटेंस से पहले मोर ओवर उससे पहले आएगा, ठीक है। मतलब ये कनेक्ट करते हैं सेंटेंस को, मतलब उसके तारतम्यता के साथ। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। तो कहने का मतलब है, मैं समझता हूँ कि आज के वीडियो से आपको काफ़ी रिलैक्स मिला होगा, काफ़ी नई नई जानकारी मिली होगी, और ये सारी बातें कीवर्ड हैं, ये सबसे बेसिक नॉलेज है जो हर स्टूडेंट हर लर्नर के दिमाग में आनी चाहिए। फिर डर थोड़ा कम हो जाता है। जो डर बैठा रखा है ना कि नहीं नहीं english तो, अरे english एक लैंग्वेज ही तो है यार, और थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए, गलती हो जाए तो क्या हो गया, कोई आफत आ जाएगी क्या? इसलिए लिखो। मैं अक्सर कहता हूं अगर आपको बोलना सीखना है तो बोलो, लिखना सीखना है तो लिखो, और पढ़ना सीखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, धीरे धीरे करके आ जाता है। इस दिमाग पर भी भरोसा करो, इसमें भी बहुत दम है। यानी जैसे आप लिखना, लिखना सीखना चाहते हो तो आपको साथ में रीडिंग करना चाहिए, मैं अक्सर कहता हूं। उससे पता है क्या होगा, जब आप रीडिंग करते हो ना तो बहुत सारे स्ट्रक्चर आपके दिमाग में जाने अनजाने में चलते रहते हैं, आप देखते रहते हो तो वो कहीं ना कहीं हमारा दिमाग उनको सीख रहा है, आपको पता भी नहीं है। और जब जरूरत पड़ेगी ना, जैसे लकीली वर्ड है तो आपने 10-20 बार इसको कहीं लिखा हुआ देख लिया कि ये पहले आता है, जब आप इसको लिखोगे ना तो आप भी पहले लिख दोगे। ये हमारा दिमाग जाने अनजाने में खुद कर देता है, तो इस पर भी भरोसा करो। और इस पर भरोसा कब कर सकते हो, जब वो चीज़ करके देख लोगे। तो लिखने के लिए आपको पढ़ना जरूरी है और बोलने के लिए सुनना जरूरी है। तो ये english के कुछ मूल मंत्र है, ठीक है। तो मैं समझता हूं कि ये बेसिक नॉलेज आपके दिमाग में चली गई होगी। रही बात english राइटिंग कोर्स की, तो मैं हर कोर्स की इतनी नहीं कहता, लेकिन उसकी कह रहा हूं क्योंकि उसका रेस्पॉन्स अच्छा आ रहा है। बहुत सारे लोगों ने परचेज किया है, बहुत सारे लोग उसका रिव्यू दे रहे हैं कि सर बहुत शानदार कोर्स है, तो आप चाहो तो वो ले सकते हो, ठीक है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, ताकि आपको आने वाले वीडियोस को नोटिफिकेशन मिल जाए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।